हालो फ्रेंज उस सर्दी किचिन में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंज आज मैं आपके साथ एक ऐसी ड्रिंक सेयर कर रही हूँ जिससे कि आपको बहुत ज्यादा लाप मिलेगा यदि आप अपना बजन कम करना चाहते हैं तो ये ड्रिंक आपके लिए बहुत ही करती है इसको मैंने खुद अंजवाया है और उसके बाद में आपके साथ सेयर कर रही हूँ इससे हमारी बॉड़ी का इम्मिनिटी पाबर स्ट्रॉंग होता है जिस किसी को भी पेट से समंदिस समस्या है जिसको भी गैस बगेरा बनती है पेट साफ नहीं होता है कबजी की रहती है तो भी ये इसका यूज कर सकते हैं उनको भी 100% से लाप राप्त होगा तो चलिए देखते हैं कि इसको आपको बनाना कैसे है और ये मात्र दो मिनिट में बन करके तयार हो जाती है जो भी आपकी किचिन में चीज़ों उपलब्द हैं बस ये उसी से बन करके तयार ह हो जाती है। इसके लिए लेना होगा सबसे पहले हमें एक बरतर और उसमें लेंगे हम एक गिलास पाने इस एक गिलास पानी को हमें गरम करना है और इसको हापी अच्छा गरम करना है अब आप देख रहे हैं कि पानी हमारा बहुत बढ़िया से गरब हो गया है तो अब हम इसको गैस को आउप कर देंगे और अब इस पानी को हम कर लेंगे इसी गिलास में तो आप देख रहे हैं कि ये एक गिलास पानी हमारा तयार हो गया है करमा गरब अब इसमें मैं डाल दूँगी जो ये मैंने डालचीनी का पावडर लिया है ये है डालचीनी और ये डालचीनी का है पावडर डालचीनी आप सब जानते हैं कि ये इस तरीके से होती है हमारी किचिन का ये खड़ा मसाला होता है तो ये डालचीनी का पावडर आधी चमच मात डालेंगे सहद जो कि आप कोई भी ब्रांड का अच्छा सहदी यूज़ करेंगे और इसको डालेंगे फ्रेंड्स हम एक चमच एक चमच भर करके बहुत नहीं लेना है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे यदि फ्रेंड्स आप इसको अपना बजन कम करने के लिए यूज़ कर रहे है इस ट्रिंग को तो आप इसमें आधा निवू का रस भी मिला लीजिएगा तबी ये जादा फाइदा करेगा लेकिन होता क्या है कि किसी किसी को निवू सूट नहीं करता है ठंडा बैठ जाता है तो फिर आप इसको रहने दीजिएगा आप बस इनी दोनों चीजों के साथ गर्मा गर्म इसको सिप सिप करके पीजिए इससे आपके बेट में भी बहुत फाइदा मिलेगा आपका बेट लॉस होगा और इससे आपका सर्दी जुखाम जो इस समय चल रहा है उसमें बहुत लाब मिलेगा 100% आपको लाब मिलेगा जरूर इसको यूज करके देखिएगा और यदि आप सुगर के पेसेंट है यदि आपको डाइवेटीज है तो फिर आप इसमें सैथ बिलकुल भी ना डाले तो आप इसमें गरम पानी में दालचीनी का ही उपयोग करें इससे क्या हो तो दोस्तों आप सुबह खाली पेट लीजिएगा और साम को आप ले सकते हैं लेकिन खाने से कम से कम एक घंटे पहले तो ये ज़्यादा लाब करेगी वैसे सबसे ज्यादा इसका लाब जो आपको मिलने वाला है वो मिलेगा आपको खाली पेट से सुबह सुबह खाली पे बॉसूर नहीं करता है तो आप नीवू किप भी कर सकते हैं इससे हमारी इस्किन में भी ग्लू आता है जो चेहरे पे कील वहां से बगरा निकालाते हैं वह भी धीरे-धीरे खतम होने लगते हैं तो आप इसको एक बार जरूर इस्तेमाल कीजिएगा और सभी के सास्थ सेर भी कीजिएगा तो फिर मिलेंगे तब तक के लिए बाई बाई